Hello everyone, I am jay bhatt and you are watching SG Trader. आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि जो FII DII का data होता है उसको कैसे रीड कर सकते हैं, क्योंकि हमने फाइल तो बना लिया कि हम गूगल शीट से कैसे फाइल करते हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ये आज यानी कि सेवन्थ का data डाला है, उसके पहले यहाँ पे सिक्स का data डाला हुआ है। तो सिक्स एंड सेवन का data को हमने यहाँ पे जो कैलकुलेशन मैंने आपको ये एक्सेल में सिखाया था उसी हिसाब से आप देखोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है पूरा data, और यहाँ पे ये आप चेंज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ये डेट का मैनुअल उस टाइम रखा था, पर आप कर सकते हो यहाँ पे जैसे टू डेज़ का आप यहाँ पे कर देते हो कमांड तो अपने आप यहाँ पे data आ जाएगा। मैं यहाँ पे मैनुअल कर रहा था क्योंकि कई बार क्या होता है हम लोग डेली अपडेट नहीं कर पाते, तो आप मैनुअल यहाँ पे कर सकते हो। तो ये चार्ट भी मैं आपको समझाऊंगा जो मैं हर रोज़ आपको मेरा जो Telegram है यहाँ पे अपडेट करता हूँ कि आप उसको कैसे रीड कर सकते हो। दोस्तों अगर आप मेरे Telegram पे मेंबर नहीं हो तो ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे sg trader करके है। अगर आप मेरे YouTube में भी अभी नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। तो आपको data तो यहाँ पे पता चल गया कि दो दिन का यहाँ पे data आया हुआ है, और उसको फिर कंपैरिजन करके हमें यहाँ पे एक डिटेल भी मिल जाता है कि कॉल ऑप्शन में और पुट ऑप्शन में क्या पोजीशन था। तो आप यहाँ से भी रीड कर सकते हो कि अगर रिटेल का देखते हो तो वो बुलिश थे, और फिर FII and pro का यहाँ पे जो नेट बन रहा था वो बेरिश था। पुट के ऑप्शन में देखते हो तो रिटेल ने यहाँ पे बेरिश थे क्योंकि वहाँ पे उन्होंने भी पोजीशन बनाई थी, यानी कि दोनों साइड पोजीशन बना के गए थे रिटेल। सिमिलर यहाँ पे आप देखोगे FII, FII दोनों साइड यहाँ पे बेरिश है। प्रो का क्या था, दोनों साइड उन्होंने पोजीशन बनाई है। उसको क्लियर हम कैसे समझते हैं ये मैं आपको बताता हूँ यहाँ से। जो एक तो पहले मैं ये आपको शेयर करता हूँ एवरी नाइट जब भी मुझे टाइम मिल जाता है, यानी कि साढ़े आठ से दस बजे के बीच में मैं ये अपडेट करता हूँ। तो ये पिछले पाँच दिन का data रहता है दोस्तों, तो इसमें आप कैसे देख सकते हो। पहला ये फ्यूचर का data है, जहाँ पे आप कंपैरिजन में अगर सिंपल देखते हो तो रिटेल का क्या है, ये 98,000 कॉन्ट्रैक्ट से स्टार्ट किया था, अब जाके यहाँ पे हो गया उनका वन लाख टेन थाउजेंड, यानी कल के मुकाबले आज उन्होंने फर्दर यहाँ पे 5,000 का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे ऐड किया हुआ है। ज़्यादातर क्या होता है DII वो उसका जो उसका कैश पोजीशन रहता है उसके हेज में ही चलता है, तो मैं DII को ज़्यादातर वहाँ पे काउंट नहीं करता हूँ। मैं अगर रेट करता हूँ तो retail FII and pro इन तीनों का ही काउंट करता हूँ। तो FII क्या था, यहाँ पे आप देखोगे 60,000 यहाँ पे उनका शॉर्ट था, उन्होंने फर्दर ऐड करके यहाँ पे हो गया है 84,000 अभी शॉर्ट है। तो अगर आप नेट देखते हो तो रिटेल वर्सेस क्या हो गया अभी DII and FII। Pro का अभी इतना शॉर्ट नहीं है, बीच में उनका अभी लॉन्ग था, उन्होंने फर्दर शॉर्ट करके भी ओवरऑल नेट उनका nine fifty two thousand contract nine nine 152 उनका कॉन्ट्रैक्ट अभी शॉर्ट है। फिर आते हैं यहाँ पे इंडेक्स कॉल में। तो कॉल में क्या था कि पहले यहाँ पे रिटेल पाँच दिन के पहले शॉर्ट करके बैठा था, उनका यहाँ पे क्या था कि मार्केट नीचे जाएगा। अभी आप देखते हो पिछले तीन चार दिन से कि वो अभी मार्केट जो होता है फेवर में रिटेल के खुल रहा है, यानी गैप डाउन होता है, गैप अप होता है, तो काफ़ी अच्छा उनको बेनिफिट मिल रहा है। अभी की पोजीशन देखते हो तो रिटेल का one lakh seventy seven thousand three ninety six अभी यहाँ पे इंडेक्स कॉल लॉन्ग है। आज मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा उनको प्रॉफिट भी हुआ होगा। FII ने क्या किया था, उनका जो लॉन्ग पोजीशन था उसमें से थोड़ा लॉन्ग कम किया था, पर ओवरऑल उनका भी लॉन्ग पोजीशन है। तो आज गैप अप में लॉस किसका हुआ, प्रो का हुआ है। प्रो ने यहाँ पे दबा के शॉर्ट किया था कॉल यहाँ पे, और उनका क्या था, पुट भी यहाँ पे शॉर्ट था। तो ये कंपेयर अगर करते हो तो 952 यहाँ पे उनका शॉर्ट फ्यूचर है, सबसे ज़्यादा कॉल शॉर्ट किया है प्रो ने, और सबसे यहाँ पे लॉन्ग सबसे ज़्यादा पुट किया है FII ने। तो आप इस हिसाब से यहाँ पे काउंट कर सकते हो कि अभी के हिसाब से क्या पोजीशन है। जैसे B F I I full bearish है, प्रो दोनों साइड है, रिटेल फुल यहाँ पे बुलिश है। तो ये चार्ट से आपको पता चलेगा कि अभी के हिसाब से क्या पोजीशन है। पर अगर आपको यहाँ से भी पता नहीं चलता कि आज उन्होंने क्या किया, ज़्यादा लॉन्ग किया, शॉर्ट कवर किया ये, तो उसमें फिर हमारा जो दूसरा डेटा आता है ये वाला, जहाँ पे आपको क्लियरली पता चलेगा कि ये जो पोजीशन प्लस माइनस हुआ है वो किस हिसाब से है, कोई लॉन्ग बाय किया, शॉर्ट किया। तो जैसे ये पहले है यहाँ पे क्लाइंट का, ये इंडेक्स फ्यूचर है, तो देखोगे यहाँ पे उन्होंने दोनों का पोजीशन अनवाइंडिंग है, यानी कि लॉन्ग अनवाइंड किया है और शॉर्ट कवर किया है। उसकी वजह से यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि मार्केट में उनका पोजीशन इंक्रीज हुआ है, बट एक्चुअल में यहाँ पे फ्रेश लॉन्ग नहीं बना हुआ है, यहाँ पे शॉर्ट कवर करा गया है। FII क्या है, उन्होंने दोनों साइड पोजीशन बना हुआ है, लॉन्ग भी क्रिएट किया, शॉर्ट भी क्रिएट, पर शॉर्ट यहाँ पे कंपेयर टू लॉन्ग से ज़्यादा है। प्रो का पोजीशन देखते हो तो हमने अभी आगे क्या देखा, हमने हमें देखने को मिला कि उन्होंने शॉर्ट अभी 952 है, पर एक्चुअल में शॉर्ट नहीं है, क्योंकि क्या है कि उनका जो लॉन्ग पोजीशन ज़्यादा था वो अनवाइंडिंग हुआ है और फ्रेश यहाँ पे थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट हुआ है। तो इस हिसाब से आप यहाँ पे काउंट देख सकते हो कि भाई पोजीशन क्या बना हुआ है। तो प्रो का क्या था, यहाँ पे उनका अगर पुट देखते हो तो उनका जो पुट में लॉन्ग था उन्होंने पुट कवर किया, यानी कि उनका जो गैप डाउन में प्रॉफिट बुक किया होगा। फिर यहाँ पे शॉर्ट बनाया है 53,000, तो मार्केट जैसे ऊपर आया तो अभी ये अभी प्रॉफिट में आ चुके होंगे। अभी FII क्या कर रहा है, टोटली लॉन्ग में ही जा रहा है, उनका अभी कोई शॉर्ट नहीं है। शॉर्ट यहाँ पे है कौन सा, कॉल में, शॉर्ट पुट में 21,000 पर कंपेयर टू आप देखोगे तो अदर साइड भी उनका इतना ही पोजीशन बना हुआ है। तो FII mix data था, प्रो बेरिश, प्रो मिक्स था, FII bearish था एंड रिटेल बुलिश था। तो आप इस तरह से आपका डेटा यहाँ पे देख सकते हो जो मैं आपको अपडेट करता हूँ। नहीं तो आप आपका खुद का भी एक्सेल बना सकते हो, आपको जिस हिसाब से यहाँ पे रखना है वो रख सकते हो। मैं इसका लिंक डाल दूंगा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे आपको पता चल जाएगा कैसे आप खुद का एक्सेल बना सकते हो। या तो ऊपर यहाँ पे राइट साइड कॉर्नर में आई icon में आपको ये फाइल यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप क्लिक करके भी ये एक्सेल कैसे बनाते हैं गूगल शीट में वो आप सीख सकते हो और आप खुद ही आपका डेटा हर रोज़ निकाल सकते हो। Thank you दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ आज का ये डेटा का एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.